Radha Soami Satsang Beas की पुस्तक अनमोल ख़ज़ाना की ऑडियो रिकॉर्डिंग। ऑडियो कॉपीराइट 2022 Radha Soami Satsang Beas, सर्वाधिकार सुरक्षित। अनमोल ख़ज़ाना। लेखिका शांति सेठी। प्रकाशक जेसी सेठी, सेक्रेटरी Radha Soami Satsang Beas, डेरा बाबा जयमल सिंह, पंजाब। कॉपीराइट उन्नीस सौ इक्यानवे, दो हज़ार सोलह, Radha Soami Satsang Beas, सर्वाधिकार सुरक्षित, पहला संस्करण उन्नीस सौ इक्यानवे।
परम प्रिय हुजूर महाराज जी को समर्पित। अमृता प्रिय बचन तुहारे, अति सुंदर मनमोहन प्यारे, सबहू मध निरारे। राज न चाहूँ, मुक्ति न चाहूँ, मन प्रीत चरण कमलारे। आदि ग्रंथ, पृष्ठ पाँच सौ चौंतीस।
विषय सूची, Prakaashak Ki Or Se. प्रस्तावना, भाग पहला, भाग दूसरा। Prakaashak Ki Or Se. अनमोल ख़ज़ाना अंग्रेजी पुस्तक ट्रेजर बियॉन्ड मेजर का हिंदी अनुवाद है, जो हुजूर Maharaj Charan Singh जी से संबंधित बातों का एक बड़ा सुंदर संकलन है। इन्हें महाराज जी की डायरियों, पत्रों, बातचीत, उनके निकट मित्रों और संबंधियों द्वारा दिए गए वृत्तांतों तथा संकलनकर्ता द्वारा लिखे गए नोट से इकट्ठा किया गया है। यह पुस्तक महाराज जी के अपने सद्गुरु के प्रति गहरे प्रेम और भक्ति को प्रकट करती है और साथ ही संगत के प्रति उनके प्यार और चिंता की, उनकी गहन नम्रता और स्वाभाविक दया की, उनकी सहनशीलता और क्षमाशीलता की, उनकी दूरदर्शिता और उदार दृष्टिकोण की, उनकी असीम कृपा और करुणा की झलकें भी प्रस्तुत करती है। सदगुरु द्वारा सुपुर्द किए गए कार्य के प्रति उनके समर्पण और उसे संपूर्ण करने के लिए बिना अपने आराम और स्वास्थ्य की चिंता किए निरंतर प्रयत्नशील रहने की उनकी भावना का भी यह बोध कराती है।
ब्यास के सदगुरु साहिबान ने अपने सदगुरु को आमतौर पर महाराज जी ही कहा है, परंतु श्रोताओं की सुविधा के लिए इस पुस्तक में हुजूर Maharaj Charan Singh जी को महाराज जी कहा गया है, सरदार बहादुर महाराज जगत सिंह जी को सरदार बहादुर जी, हुजूर महाराज सावन सिंह जी को बड़े महाराज जी तथा बाबा जयमल सिंह जी महाराज को बाबा जी कहा गया है। संत सतगुरु कई बातें समय की आवश्यकता के अनुसार अथवा किसी खास कारण से कहते या करते हैं। हम उन्हें पढ़ और सुनकर प्रेरणा ले सकते हैं, किंतु बुद्धि या तर्क के द्वारा समझ नहीं सकते, क्योंकि संतों को केवल संत ही समझ सकते हैं। मूल अंग्रेजी पुस्तक का यह हिंदी अनुवाद अभी समाप्त हुआ ही था कि डेरा निवासियों तथा विश्व के सभी सत्संगियों को एक घोर आघात सहना पड़ा। हमारे परम प्रिय सदगुरु Maharaj Charan Singh जी 1 जून 1990 को हमें छोड़कर निज धाम चले गए। हुजूर चाहते थे कि मूल अंग्रेजी पुस्तक जल्दी से जल्दी छपकर संगत को मिले। उनकी प्रेरणा से इसका पहला अंग्रेजी संस्करण अप्रैल के भंडारे से कुछ पहले तैयार हो गया। हुजूर के महाप्रयाण यानी चोला छोड़ने से करीब दो महीने पहले। आज समझ में आता है कि इस पुस्तक की तैयारी और जल्दी प्रकाशन हुजूर के धुरधाम सिधारने का तथा अपना मिशन पूर्ण करने का संकेत था। चिकित्सकों के अनुसार हुजूर महाराज जी स्वस्थ हो सकते थे, परंतु उन्होंने प्रभु द्वारा सुपुर्द किया गया अपना कार्य संपूर्ण कर लिया था। महाराज गुरिंदर सिंह जी ने भी गद्दी नशीनी के समय दिए गए अपने भाषण में फरमाया था, हुजूर महाराज जी एक छोटी सी बीमारी का बहाना करके हुजूर बड़े महाराज जी की गोद में चले गए, जिससे संसार में एकदम अंधेरा छा गया। डॉक्टरी तौर पर तो हुजूर ठीक हो सकते थे, लेकिन उन्होंने चोला छोड़ने का फैसला कर लिया था और हमें छोड़कर चले गए। अंग्रेजी ट्रेजर बियॉन्ड मेजर के दूसरे संस्करण में कुछ और सामग्री जोड़ी गई है। पुस्तक के आखिर में हुजूर महाराज जी के अंतिम दिनों पर एक हृदयस्पर्शी अध्याय जोड़ा है और साथ ही उनका वसीयतनामा भी शामिल किया है।
उन्होंने महाराज जी के जानशीन द्वारा गद्दी नशीनी के समय दिए गए उस भाषण को भी शामिल किया है, जिसका प्रत्येक शब्द प्रेम और नम्रता से सराबोर है। प्रस्तुत हिंदी अनुवाद में अंग्रेजी के पहले और दूसरे संस्करणों के सभी अंश शामिल किए गए हैं। इस अनमोल पुस्तक में हमें हुजूर महाराज जी के निजी जीवन की झलकियां मिलती हैं और यह समझने में भी कुछ सहायता मिलती है कि एक सद्गुरु की शक्ति दूसरे में कैसे काम करती है। हमें विश्वास है कि अनमोल ख़जाना संगत को प्रेम और नम्रता का नेक जीवन जीने की और भजन सिमरन करने की प्रेरणा देगी। अपने प्यारे सद्गुरु हुजूर Maharaj Charan Singh जी के प्रति अपना गहरा आभार प्रकट करने के लिए हमारे पास कोई शब्द नहीं है। प्रस्तुत पुस्तक के द्वारा एक तरह से उन्होंने ही अपनी दया मेहर से अपने आप को तथा अपने जीवन के अनेक अनुभवों को प्रकट किया है। हम हुजूर के जानशीन अपने प्रिय सद्गुरु महाराज गुरिंदर सिंह जी के अत्यंत आभारी हैं कि उन्होंने इस पद के बहुमुखी कार्यों तथा संगत के भौतिक और रूहानी मार्गदर्शन का उत्तरदायित्व पूरी लगन, प्यार और नम्रता से संभाल लिया है। आशा है कि श्रोता अनमोल ख़जाना को सुनकर न केवल रूहानी स्फूर्ति और प्रेरणा पाएंगे, बल्कि अंतर में सतगुरु की दया मेहर के प्रति सजग भी होंगे। S L Sondhi, secretary, Radha Soami Satsang Beas, Dera Baba Jaimal Singh, जनवरी उन्नीस सौ इक्यानवे।